नेक्स्ट CHAPTER पढ़ेंगे the later Vedic phase, transition to state and social order. ये समय अब 1000 से 500 बीसी के बीच का है, जब हमारे लोगों ने आयरन का इस्तेमाल शुरू किया। ये सारी चीज़ें जो हम अब डिस्कस करेंगे वह वैदिक टेक्स्ट से ली गई हैं। दोस्तों, कलेक्शन ऑफ हिम्स और मंत्र को संहिता नाम देते हैं। अर्ली वैदिक टेक्स्ट को डिस्क्राइब करने के लिए हमने ऋग्वेदा संहिता नाम दिया। ऋग्वेदा के हिम को मॉडिफाइड किया और नेक्स्ट संहिता फॉर्म हुई सामवेदा। फिर आया यजुर्वेद, जिसमें हिम्स और आर्यन पीपल के रिचुअल प्रेजेंट थे। आखिरी है अथर्व और सबसे जरूरी वेद। इनमें वह इविल को हटाने के लिए चार्म्स और स्पेल की बात करते हैं, उसी के साथ साथ डिसीज को कैसे क्योर किया जाता है उसके बारे में बात करते हैं। वैदिक संहिता के बाद दोस्तों बहुत सारी टेक्स्ट आई और उनको नाम दिया ब्राह्मणा। इनमें रिचुअल के मीनिंग बताए गए हैं और सोशल व रिलीजियस मीनिंग भी डिस्कस किए हैं। वैदिक टेक्स्ट सारे हमें अपर गैंगेटिक बेसिन से मिले हैं, जिसका समय 1000 से 500 बीसी तक है। इन सभी साइट्स को PGW painted grey ware नाम दिया है, जहां से हमें वैदिक टेक्स्ट का पता चला। आर्यन दोस्तों एक्सपैंड हुए थे पंजाब से वेस्टर्न यूपी तक, जो कि कवर करता है गंगा यमुना दोआब को। भारता और पुरु जो सबसे बड़े क्लैन थे उनको मिलाकर बना कुरुज। कुरुज ने दोस्तों दिल्ली और अपर दोआब पर कब्जा कर लिया, जिनको नाम दिया गया कुरुक्षेत्र। सेंट्रल दोआब में पंचालास का राज था। फिर कुरुज ने पंचाला के साथ हाथ मिलाया और अपना राज दिल्ली से लेकर होल दोआब तक कर लिया। हस्तिनापुर को इन्होंने अपनी कैपिटल बनाया। दोस्तों बाकी महाभारत का पूरा किस्सा हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। रफली बात करें तो ऑफिशियली ये इंडिया का सेकंड युद्ध था after battle of ten kings. ये पांडव और कौरव के बीच लड़ा गया 950 बीसी में। हमने हस्तिनापुर को आज की डेट में एक्सकावेट किया और पाया कि तब बर्न्ट ब्रिक नहीं थी और फ्लड एक कॉमन थिंग होती थी। तो कुरुज ने अपनी जगह को बदला और कौशाम्बी की तरफ मूव हो गए। पंचाला किंगडम अपनी विजडम और फिलोसफी के लिए वैदिक टेक्स्ट में काफी मशहूर है। दोस्तों एंड ऑफ वैदिक पीरियड के बाद ये लोगों ने अपने आप को एक्सपेंड किया ईस्ट ऑफ कोशाला से नॉर्थ के विदेहा तक। जैसा कि हम इंडियंस को पता है कि कोशाला राम जी के साथ जुड़ा हुआ एरिया है। आर्यन पीपल दोस्तों उनका विरोध करते थे जो red ware, black and red ware pottery का इस्तेमाल करते थे। हमें वैदिक टेक्स्ट में बहुत सारे मुंडा लैंग्वेज के शब्द देखने को मिले हैं, जिससे हमें यह समझ आया कि ये एरिया में मुंडा स्पीकर प्रेजेंट थे।
नेक्स्ट वन है यूज ऑफ आयरन। दोस्तों जैसे हॉर्स की स्टोरी थी वैसे ही हम आयरन की स्टोरी को रिजेंबल कर सकते हैं। अर्ली एविडेंस ऑफ आयरन हमें ब्लैक सी में मिला, जो कि सिक्स्थ मिलेनियम बीसी की बात है, परंतु ये सेकंड मिलेनियम में एक कॉमन बात थी। स्टोरी ऑफ आयरन की बात करें तो आउटर स्पेस में दोस्तों lump of stone and iron present था। जब वह हमारी पृथ्वी के एटमॉस्फेयर के कंटेक्ट में आया तो ग्रेविटी ने उसे अपनी तरफ खींचा, वह धरती से टकराए और हमने इन्हें मीटियोरॉइड्स का नाम दिया। यह बात 3000 बीसी की है, जब ये पहली बार नोटिस हुआ इजिप्ट में, तो उस समय लोगों ने इसे ब्लैक कॉपर का नाम दिया और कहा कि यह हेवन से गॉड ने हमारे लिए भेजे हैं। प्योर आयरन की फॉर्मेशन 5000 बीसी में हुई थी। एनाटोलिया में यह थर्ड मिलेनियम बीसी में आया और भारत रीच होते होते 1200 बीसी हो गया। हमें 1000 बीसी के गंधारा, जो कि पाकिस्तान का एरिया है, वहां आयरन बरिड मिला। सेम चीजें हमें बलूचिस्तान में भी देखने को मिली। हमने आयरन का यूज फॉरेस्ट क्लियर करने के लिए किया, जो कि गैंगेटिक बेसन में थे। हमारे भारत में सेवन सेंचुरी बीसी में इसका खूब इस्तेमाल हुआ और इसको नाम दिया श्यामा और कृष्ण अयास, यानी कि ब्लैक मेटल। नेक्स्ट देखेंगे इनके एग्रीकल्चर को। दोस्तों बताया गया है कि खेत को प्लो करने के लिए सिक्स, एट, ट्वेल्व और कभी-कभी ट्वेंटी फोर ऑक्सन का इस्तेमाल किया जाता था। एनिमल सेक्रीफाइस एक कॉमन प्रैक्टिस थी, तो कैटल का मिलना बहुत आसान नहीं होता था। वुडन प्लो का यूज किया जाता था। शतपथा ब्राह्मणा बुक में हमें प्लोइंग की फुल प्रैक्टिस का पता चलता है। ancient लेजेंड की माने तो दोस्तों जनक महाराज सीता जी के पिता खुद खेत में प्लो करते थे और काम करने से हेजिटेट नहीं करते थे। कृष्ण भगवान का भाई बलराम, जो कि हलधार नाम से जाना जाता है, जिसका मतलब था welder of plough. Vedic period की chief crop rice and wheat थी। हमें टेक्स्ट में राइस का प्रमाण पहली बार मिला, जिसको कहा गया व्रीही। इसी के साथ साथ वह लेंटिल भी ग्रो किया करते थे। नेक्स्ट है वैदिक लोगों का आर्ट एंड क्राफ्ट। स्मिथ और स्मेल्टर के काम उस समय सबसे आगे थे। ये आयरन और कॉपर के टूल फॉर्म करते थे। वैदिक पीपल कॉपर के लिए खेतरी माइन का यूज किया करते थे। वुमेन भी काम करने में पीछे नहीं थी, वह वीविंग जैसे काम परफॉर्म करती। लेदर वर्क, पोट्री और कारपेंटर भी इंपॉर्टेंट काम हुआ करते थे। मोस्ट यूज पोट्री थी पेंटेड ग्रे वेयर। हमें यहाँ पर बैंगल्स तो मिली पर उन्हें बनाने वाले नहीं, तो यह एक प्रेस्टीज सामान होता होगा उस समय का।
नेक्स्ट बात करेंगे वैदिक पीरियड की सेटलमेंट्स की। वैदिक टेक्स्ट में जना का इस्तेमाल हुआ, जिसका अर्थ है ट्राइबल पीपल, पर उसकी सेटलमेंट जनापदा का नहीं। इसका पहला प्रमाण हमें ब्राह्मण किताब में मिलता है, जो कि 800 बीसी की है। हड़प्पा के बाद अब लोगों की सेटल लाइफ की शुरुआत हुई। सबसे बड़े एरिया थे कुरुस पंचाला के एरिया। हस्तिनापुर एक मेजर सिटी थी उस समय की। लोग जो थे वह मड ब्रिक हाउस में रहते थे। घरों के स्ट्रक्चर बहुत पुअर थे। वुडन प्लो के इस्तेमाल के कारण ग्रेन का उत्पादन काफी कम था और किसान सबके लिए उत्पादन नहीं कर पाते थे। टाउन के लिए वैदिक टेक्स्ट में नगर शब्द का इस्तेमाल होता था। हस्तिनापुर और कौशाम्बी वहां के दो प्रोटो अर्बन नगर थे। ट्रेड के लिए वाटर रूट का इस्तेमाल होता था। दोस्तों, agriculture primary source of livelihood था। लोगों को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और वह एक ही जगह पर अपनी सारी लाइफ व्यतीत कर देते थे। इसका मतलब कि अब सेटलमेंट एक ही जगह पर स्थित हो जाती थी। लास्ट बात करते हैं सोशल एंड पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन की। ऋग्वेदा में ट्राइबल असेंबली की बहुत ताकत थी, जो कि अब खत्म करके राजाओं को दे दी गई। विधाता का अंत हो गया और सभा वह समिति कायम रहे। नोबल का राज शुरू हुआ और वुमेन को मीटिंग अटेंड नहीं करने दी जाती थी। सभा को डोमिनेट करने वाले थे वॉरियर और ब्राह्मणा। लार्जर किंगडम का मतलब होता कि चीफ के पास बहुत पावर है। सब कुछ एक जगह सेटल हो रहा था तो ट्राइबल पीपल एक जगह पर रहने लगे। ट्राइबल चीफ के नाम पर ही उस जगह का नाम रख दिया जाता, जैसे कि पंचाला एक ट्राइबल पीपल का नाम था, फिर उसे हटाकर जगह का नाम दे दिया गया। राष्ट्र शब्द का इस्तेमाल भी शुरू हो गया। इंसानों पर दूसरे इंसानों का कंट्रोल भी शुरू हो गया और इसको नाम दिया गया राज्य, जिसका अर्थ था सॉवरेन पावर। राजा के लिए इलेक्शन होता, जो फिजिकल वह अन्य फील्ड में वेल परफॉर्म करता, उसे राज्य के लिए नॉमिनेट किया जाता था। ऐसे लोग जो राज्य के लिए ब्रेवली लड़ते थे और एग्रीकल्चर परफॉर्म करते थे, उन्हें चीफ ऑफ ट्राइब नॉमिनेट किया जाता। राजा को प्रेजेंट के तौर पर बलि दी जाती कॉमन लोगों के द्वारा, जिन्हें हम नाम देते थे विस। लोगों से यह प्रेजेंट जबरदस्ती लिए जाने लगे लेटर फेज में। महाभारत की स्टोरी से हमें यह भी समझ आता है कि किंगशिप नोज नो किंगशिप, मतलब राज्य के लिए कोई रिश्ते मायने नहीं करते। राजा उस समय राज्य सुआ सेक्रीफाइस करते, जिसमें वह गॉड की पूजा करते और सबको सोम ड्रिंक दी जाती। फिर अश्वमेधा परफॉर्म होता था, यानी कि हॉर्स की बलि दी जाती ताकि इविल्स हमारे पास ना आ सके। लास्ट में है वजापेया, यानी कि हॉर्स चैरियट रेस, जिसमें राजा को अपने किंग्समैन से जीतना होता था। टैक्स कलेक्शन कॉमन हो चुका था। यह एक ऑफिसर द्वारा इकट्ठा किया जाता जिसको संगीतरी नाम दिया जाता। वैदिक टाइम में स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी, ट्राइबल पीपल ही अपनी जान लड़ाई में कुर्बान करते। ऐसा भी माना गया कि राजा को लड़ाई जीतने के लिए विष के साथ खाना खाना पड़ता था। दोस्तों, आर्यन वही लोग हैं जिन्होंने सोशल डिफरेंशिएशन को प्रमोट किया। लेटर वैदिक टेक्स्ट में दोस्तों आर्य शब्द हमारे वर्ण सिस्टम को डिफाइन करता था, जो कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र हैं। दोस्तों, ब्राह्मण 16 क्लास ऑफ प्रीस्ट में से एक क्लास थी। इन्होंने उस समय में सबसे ज्यादा पावर हासिल की, सिर्फ और सिर्फ अपने ज्ञान और बुद्धिमानी से। इनकी पावर सिर्फ भारत तक ही स्थापित थी। इनका काम रिचुअल और सेक्रीफाइस को कंडक्ट करवाना था। यह गॉड से प्रजा और लड़ाई में जीत की कामना करते, बदले में राजा इन्हें सिक्योरिटी प्रदान करते थे। कभी-कभी इनकी लड़ाई राजा के साथ होती, जब राजन अपने आप को सुपीरियर क्लास बताते थे। लास्ट वैदिक पीरियड में अपर टू क्लासेस ने अपने हाथ मिला लिए और लोअर क्लास के ऊपर राज स्थापित कर लिया। राजा के कामों को हम डिस्कस कर चुके हैं कि वह क्या कार्य परफॉर्म करते थे। अब चलते हैं वैश्य पर। दोस्तों, ये लोग विष थे। ये एग्रीकल्चर, कैटल ब्रीडिंग, ट्रेड जैसे काम परफॉर्म करते थे। ये लोग प्रेयर कर सकते थे लेटर वैदिक पीरियड में। दोस्तों, प्रीस्ट ने रिचुअल बनाए जिनके कारण ये लोग राजा के लिए काम करते और टैक्स पे करते थे। जो चीजें ये तीनों क्लासों में कॉमन थी वह है कि ये लोग उपन्याय को पढ़ सकते थे, पर लास्ट वर्णन नहीं। दोस्तों, शूद्र और वुमन दोनों ना तो पढ़ सकते थे और ना ही मीटिंग अटेंड कर सकते थे। हर आदमी को राजन का ऑर्डर मानना पड़ता था। लोग अपनी जिंदगी एताराया ब्राह्मणा किताब में जो लिखा था वैसे जीते थे। वैश्य को ट्रिब्यूट पेइंग और शूद्र को सर्वेंट ऑफ अनदर पीपल कहा जाता था। फैमिलीज में पार्शियल सिस्टम था। मेल डीटी की वर्शिप शुरू कर दी गई। गोत्र नाम की चीज का जन्म हुआ लेटर वैदिक पीरियड में, जो कि सेम फिजिकल अपीयरेंस जो कि ब्राह्मण और शूद्र के बीच थी उसको हटाने के लिए बनाए गए। रथकार का स्टेटस उस समय में काफी ऊंचा हुआ करता था, क्योंकि तब रथ की वैल्यू बहुत ज्यादा थी। सेम गोत्र में शादी नहीं परफॉर्म हो सकती थी। आश्रम या कहें फोर स्टेजेस ऑफ लाइफ अभी विकसित नहीं हुई थी। लेटर वैदिक में चार आश्रम थे, ब्रह्मचारी यानी के स्टूडेंट, गृहस्था यानी के हाउस होल्डर, वनप्रस्था यानी के हर्मट और लास्ट थे संन्यासी यानी कि एस्केटिक या फिर गुरु।
लास्ट टॉपिक है gods, ritual and philosophy of Vedic period. हमने देखा ऋग्वैदिक गॉड थे इंद्र और अग्नि। दोस्तों हमने ये भी देखा कि कैसे ये लोग नेचर की पूजा करते थे। अब इन सभी को प्रोटेक्ट और प्रिजर्व करने के लिए इन्होंने वर्शिप करना स्टार्ट किया विष्णु देव को। दोस्तों VARNA SYSTEM के आने से अपर थ्री क्लासेस तो विष्णु देव को मानते थे, परंतु शूद्र पूषण देव को मानते जो कि मैरिज और कैटल फीडिंग को मेंटेन करते थे इस होल वर्ल्ड में। सेक्रीफाइस एक इंपॉर्टेंट काम हो चुका था। इन सेक्रीफाइस के कारण कैटल वेल्थ की डिस्ट्रक्शन हो गई। वैदिक टेक्स्ट में एक शब्द है जिसे बोलते हैं गोगृहा, जिसका अर्थ है कि जब कोई गेस्ट आपके घर आए आप उनके लिए एक काउ को सेक्रीफाइस कर दें। जो आदमी सेक्रीफाइस परफॉर्म करता था उसे कहते थे यजमना। ये सभी प्रथा ब्राह्मण द्वारा बनाए गए हैं। ये लोग अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मानते थे। दोस्तों सुनने में तो यहाँ तक आया है कि राजा ने दक्षिणा के तौर पर प्रीस्ट को दो लाख चालीस हजार काउस दी थी। वैदिक पीरियड की किताब शतपथ ब्राह्मणा में दोस्तों लिखा गया है कि सारी जगह प्रीस्ट को दे दी जाए, परंतु रियलिटी में अगर ऐसा होता तो किंग कहाँ पर जाता, और इसी कारण प्रीस्ट का विरोध हुआ। वह वैदिक पीरियड का एंड हो गया। इसी कारण से बने उपनिषदा, जिसमें दोस्तों वैदिक रिचुअल को क्रिटिसाइज किया। उसमें लिखा था कि हमें आत्मविश्वास रखना चाहिए। आत्म से आत्मा को ब्रह्मा जी के साथ जोड़ा गया। फिर ब्रह्मा जी क्षत्रिय वर्णा के पावरफुल गॉड बन गए। अब दोस्तों टेरेस्ट्रियल किंगडम को नाम दिया जनपदा, क्षत्रिय रूलर के तहत। अब कैटल के लिए नहीं, लैंड के लिए लड़ा जाता था। तो दोस्तों इस पूरी वीडियो में हमने समझा कि कैसे ट्राइबल सोसाइटी को डिवाइड किया और सभी लोगों को VARNA SYSTEM में फंसाया गया। वह दोस्तों कहते हैं ना कि पैसे और पावर के लिए इंसान कुछ भी कर सकता है, यह उसी का एक उदाहरण है। नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे जैनिज्म और बुद्धिज्म का ओरिजिन। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।